नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी। आज के मेरे वीडियो का टॉपिक हनुमान जी से रिलेटेड है। हनुमान जी जो sankat mochan के नाम से जाने जाते हैं, पवन पुत्र भी कहे जाते हैं, मारुति नंदन है इसीलिए। और हनुमान जी कलयुग के चिरंजीवी प्रभु हैं। आज का मेरा वीडियो का टॉपिक है ये संकेत अगर आपको मिलते हैं तो हनुमान जी आपसे प्रसन्न हैं, खुश हैं। यदि आपके हाथों में, अगर आप हस्तरेखा पर विश्वास करते हैं तो मंगल रेखा अगर आपको स्पष्ट नजर आ रही है तो निश्चित ही हनुमान जी की आप पर कृपा है, आप बुराइयों से दूर रहेंगे। यदि आपकी कुंडली में मंगल मेष, वृश्चिक या मकर राशि में है, सूर्य बुध एक ही जगह पर बैठे हैं या दसवें भाव में मंगल है, तो माना जाता है कि आपका मंगल अच्छा है और हनुमान जी की आप पर कृपा है। अगर आपका जिगर मजबूत है, ऊपर का ओंठ बड़ा और अच्छा है, रक्त एकदम शुद्ध है, आंखों की ज्योति सही है, तो भी माना जाता है कि मंगल आपका शुभ है। मंगल के शुभ होने का अर्थ है कि आप पर हनुमान जी की कृपा है। यदि आपको हनुमान जी या राम जी सपने में किसी भी प्रकार से दर्शन देते हैं तो समझो आप पर उनकी कृपा है। यदि आपके घर में रामायण पाठ होता रहता है या राम जप चलता रहता है या नियमित रूप से आप हनुमान चालीसा पढ़ते रहते हैं तो निश्चित ही आप पर हनुमान जी की कृपा है। हनुमान जी जिस पर भी प्रसन्न रहते हैं वह व्यक्ति भयमुक्त और निर्भीक जीवन जीता है। ऐसे जातक के जीवन में किसी प्रकार का संकट नहीं होता है। निर्भीक, साहसी और शक्तिशाली होकर भी आप नेक, न्यायप्रिय और विनम्र हैं तो निश्चित ही आपसे हनुमान जी प्रसन्न हैं। जैसे आप एक अच्छे लीडर, सैनिक, पुलिस या उच्च पदासीन अधिकारी होकर भी विनम्र और सच्चे हैं तो हनुमान जी की आप पर कृपा है। हनुमान जी यदि प्रसन्न हैं तो ऐसे जातक हर क्षेत्र में प्रगति करते हैं, सफलता पाते हैं। उनके जीवन में किसी भी प्रकार की बाधा और कष्ट नहीं आता है। उनके हर कार्य आसानी से होते जाते हैं। उनके जीवन में स्थायित्व तो आ जाता है। यदि आप मन, वचन और कर्म से एक पवित्र हैं, आपकी कथनी और करनी में कोई भेद नहीं है, तो आप समझ लें कि हनुमान जी की आप पर कृपा है। आप कभी भी झूठ नहीं बोलते हैं, किसी भी प्रकार का नशा नहीं करते हैं, मांस का भक्षण नहीं करते हैं और अपने परिवार के सदस्यों से प्रेमपूर्ण संबंध बनाए रखते हैं, तो निश्चित ही आप पर हनुमान जी की कृपा है। आप पर किसी भी प्रकार से शनि की साढ़े साती, ढैया या अन्य किसी भी तरह की शनि पीड़ा का असर नहीं होता है तो निश्चित ही आप पर हनुमान जी की कृपा है। यदि आपसे आपके बड़े या छोटे भाई एवं सभी मित्र प्रसन्न रहते हैं और आगे रहकर भी आपकी मदद करते हैं तो समझ जाइए कि हनुमान जी आपसे प्रसन्न है। जब भी सपने में आप हनुमान जी को सामान्य अवस्था में देखते हैं और आप देखते हैं कि आपके तरफ या तो बात कर रहे हैं या आपके करीब हैं या बंदरों को देख रहे हैं या आपको आशीष मिल रहा है, उनका आशीर्वाद मिल रहा है, तो इसका मतलब होता है कि जल्द ही आपको सफलता मिलने वाली है। अगर आपके हाथों में मंगल रेखा साफ है तो जीवन की परेशानियां दूर होंगी। हनुमान जी की कृपा से परिवार खुशहाल और स्वस्थ रहेगा। हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए मंगलवार और शनिवार के दिन सिंदूर चढ़ाना चाहिए। दो बातें और जान लीजिए। अगर सपने में कोई बंदर आपको क्रोध की अवस्था में दिखाई दे या फिर सपने में बहुत सारे बंदर उछल कूद करते हुए दिखाई दे तो ये बिल्कुल भी सही संकेत नहीं होता है। इससे पता चलता है कि हनुमान जी हमसे रुष्ट हैं। लेकिन अगर सपने में आपको हनुमान जी या राम जी दिखाई देते हैं तो ये शुभ होता है। यदि आप पर हनुमान जी प्रसन्न होते हुए दिखाई देते हैं, ये भी शुभ होता है। जब भी आप क्रोधित बंदर को देखें, हनुमान जी को गुस्से में देखें, तो मंगलवार के दिन कहीं आप कोई गलती तो नहीं कर रहे हैं, ये देखें। हनुमान चालीसा पढ़ते समय तो कोई गलती नहीं कर रहे हैं, या फिर आपने नमक का सेवन कर लिया या व्रत लिया था वो व्रत टूट रहा है, या आप अनैतिक कार्यों में मंगलवार के दिन लिप्त होते हैं। जो इंसान भगवान bajrangbali की पूजा करता है उन्हें इन सब चीजों से दूर रहना चाहिए। बाकी अगर आप पूजा पाठ sadhna नहीं करते हैं तो यह आपकी अपनी व्यक्ति विशेष की इच्छा है, जो करने चाहे कर सकता, हर इंसान स्वतंत्र है। लेकिन जब भी आप पूजा sadhna करते हैं तो आपको ये सब चीजों से बहुत दूर रहना चाहिए। जब भी आपकी पूजा sadhna या चालीसा सिद्ध हो जाएगी तो आपके अंदर हनुमान जी जैसी ऊर्जा का संचार होगा, उनका एक अंश आपको मिल जाएगा। आपके मुख में चमक होगी, चेहरा लाल होगा, ऊर्जा बढ़ जाएगी और किसी भी प्रकार की चीजों से आप घबराएंगे नहीं। इसलिए जब भी आप हनुमान जी को प्रसन्न करें, आप हनुमान अष्टक, हनुमान चालीसा, बजरंग बाण या फिर रामचंद्र जी को भी अगर आप याद करते हैं तो हनुमान जी उनसे जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। हनुमान चालीसा इन सब में पावरफुल मानी गई है। आप हनुमान चालीसा हमेशा सुबह करें, अपनी इच्छा बताएं, सुंदरकांड का भी पाठ कर सकते हैं या फिर ओम हम हनुमते नमः मंत्र का भी आप जाप कर सकते हैं।
लास्ट में वीडियो में जाते जाते हनुमान जी की पूजा में कुछ चीजें आपको ध्यान देनी चाहिए, दो चीजें हैं और उसके बाद इस वीडियो को विराम देते हैं। श्री bajrangbali के भक्तों को अपने जीवन में भूल से भी अंडा, मांस, मछली, मदिरा या किसी भी प्रकार के नशीले पदार्थ का सेवन नहीं करना चाहिए। श्री bajrangbali sankat mochan जी की sadhna तथा पूजा करने वाले भक्तों को कभी किसी दूसरे का अपमान नहीं करना चाहिए, खास करके भिखारी, गरीब, रोगी, अपाहिज और बुजुर्ग। सो मैं आशा करता हूं मेरा आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं वो लोग इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। अभी के लिए मुझे इजाजत दीजिएगा। आप सभी लोग खुश रहें, स्वस्थ रहें और आपकी आध्यात्मिक उन्नति होती रहे। नमो नारायण। जय महाकाल, जय मां बगलामुखी।